हालो एंड वेलकम बैक, आएए बनाते हैं ये मोजाक स्टाइल मंडाला हमारे पास है 20 इंचिस का MDF बोर्ड, इसके सेंटर में 9 इंच का सरकल बना कर बाकी सारे बोर्ड को ब्लैक एक्रेलिक पेंट से पेंट कर दिया है अपना मंडाला डिजाइन स्टार्ट करने से पहले मिरर की मार्किंग का एक फाइनल चेक जरूर करें वाइट चार्कूल पैंसल एंड कमपास की हेल्प से बोर्ड पर इस तरह से मार्किंग्स बना ले अब dotting tool की help से markings के उपर इस तरह से dot बनाते चले मैंने यहाँ 4 circle बनाए हैं जिसमें हर एक circle में dot पहले की comparison में बड़ी होती गई है इसी तरह धीरे-धीरे dots लगाते चले ये dotting tools आप nearest art and craft shop या online भी purchase कर सकते है चार circles complete करने के बाद अब white charcoal pencil की help से इस तरह के pattern ड्रॉ कर ले एक golden dot लगाकर इसको pointed dotting tool की help से rhombus या diamond की shape दे मोजैक style मंडाला में हम dot को pointed dotting tool की help से square, diamond या rectangular shape में change कर देते है इस तरह से dot लगाके उनका square बनाते चले अब next layer golden dot की लगाए मंडाला ड्रॉ करते हुए इस तरह की mistake होना बहुत common है एक toothpick या earbud की help से इसको जल्दी से clean कर ले paint dry होने से पहले ही उसको scrub करके अच्छे से निकाल ले dry होने के बाग paint निकालना is next to impossible actually acrylic paints को dry होने में काफी time लगता है and that's why at times color spill हो ही जाता है अब इसके उपर black paint करके वही design दुबारा से बनाए इस मंडाला में मैंने 3D markers का भी use किया है पूरी मंडाला complete करने में मुझे तकरीबन 50 खंटे लगे हैं इसलिए कुछ design मैंने time lapse करके दिखाए है मंडाला एक time consuming art है तो अपने daily targets छोटे ही रखें जिससे मंडाला में interest बना रहे 3D marker यूज करते समय pressure constant रखें otherwise एक साथ जादा color भी निकल सकता है या हमारी dots uneven हो सकती है मंडाला complete होने के बाद उसे 24 hours तक सूखने के लिए छोड़ दें dry होने के बाद wet tissue या baby wipe की help से painting की सारी markings हटा लें अब उस पे varnish की एक coat करके उसको dry कर लें and then second coat करें generously favicol लगाकर mirror place करें 4-6 hour तक favicol को सूखने दें cut mirror लगाकर look को complete करें वीडियो कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताएं subscribe to my channel for more such content and do give a thumbs up if you like my work